लोकसभा चुनाव में बांसवाड़ा की सीट जो है वो गलफांस बनी हुई है भाजपा और कांग्रेस दोनों की। कांग्रेस को डर है कि भारत आदिवासी पार्टी यानी बीएपी से अगर गठबंधन कर लिया तो जमीन खिसक जाएगी, यानी कि विधानसभा चुनाव में फिर सीटें भूल जाइए। स्थानीय नेताओं का जो जिनको कहा गया था कि आप चुनाव लड़िए लोकसभा का, बड़े नेताओं को, उनको लगता है कि हम सीएम तभी बनेंगे जब हम यहां से विधानसभा सीटें जीतेंगे। खेल वो है, सत्ता पाने का खेल जो है उसमें संगठन जो है वो सेकेंडरी नजर आता है कांग्रेस वाले खेमे में, क्योंकि अगर कांग्रेस यहाँ पे भारत आदिवासी पार्टी से गठबंधन करती है तो भारत आदिवासी पार्टी जिसने प्रत्याशी उतार चुका उतार दिया है बागीदौरा सीट पे, भारत आदिवासी प्रत्याशी जिसने पार्टी जिसने प्रत्याशी उतार दिया उदयपुर पे, भारत आदिवासी पार्टी जिसके प्रत्याशी उतर चुके हैं राजकुमार रोत खुद बांसवाड़ा से। अब दिक्कत यह है कि यहाँ के नेताओं से पूछें तो क्या होगा, ऊपर वाले जाने, ऊपर वालों के बड़ा संकट है कि कांग्रेस के यहाँ से अगर जमीन खिसक गई, बागड़ इलाका जो है और उसके कद्दावर नेता जो कि भाजपा में जा चुके हैं, टिकट पा चुके हैं, महेंद्रजीत सिंह मालवीय बागीदौरा की विधानसभा सीट से इस्तीफा देके टिकट पाए हैं। ऐसे में क्लियर है कि यह सीट जो है ये फंसी हुई है। अब कांग्रेस महेंद्रजीत मालवीय को घेरने की कोशिश में है, कांग्रेस ने अभी तक कैंडिडेट घोषित नहीं किया है, और अगर कांग्रेस गठबंधन करती है भारत आदिवासी पार्टी के साथ तो फिर मामला अलग हो जाएगा। इसी सीट को लेकर कांग्रेस का आलाकमान गठबंधन मंथन का दावा कर रहा है, लेकिन आदिवासी पार्टी की ओर से पहले से कैंडिडेट डिक्लेयर किया जा चुका है। बाकी जगह गठबंधन में हनुमान बेनीवाल जब तय किए गए तब बनाए गए। यहाँ की कांग्रेस कार्यालय से चीजें डिक्लेयर हुई कि भाई ये चीज छोड़ दी गई है सीट। कांग्रेस ने फिलहाल बांसवाड़ा को लेकर ये नहीं कहा है। बांसवाड़ा में <clears throat> भारत आदिवासी पार्टी 2023 में अस्तित्व में आती है, आते ही बांसवाड़ा डूंगरपुर की तीन सीटें जीत जाती है, सात से आठ सीटों पे जबर खेल कर जाती है, पंद्रह सीटों पे साढ़े सात लाख के आसपास वोट, यानी पचास हजार प्लस वोट लेती है वो। अट्ठाईस सीटों पे चुनाव लड़ा, नौ लाख सैंतालीस हजार वोट आए। ऐसे में इन छोरों ने कमाल ऐसा किया कि जनता को लगा कि विकल्प होना चाहिए। विकल्प लोकतंत्र में खूबसूरत चीज है और विकल्प होना ही डेमोक्रेसी को तय करना है। अब राजकुमार रोत और उनकी टीम ने कह दिया भाई विकल्प तो हम हैं, अब आप साथ जुड़ते हैं नहीं जुड़ते हैं। ऐसे में कांग्रेस बड़ी असमंजस में, और असमंजस की स्थिति में भाजपा भी है कि अगर गठबंधन हो जाता है तो कैसे क्या करना होगा, क्योंकि स्ट्रेटेजी प्लान अभी वो भी नहीं कर पाए हैं। और अगर गठबंधन होती है तो होता है तो राजकुमार रोत ही प्रत्याशी रहेंगे, और अगर कांग्रेस गठबंधन नहीं होता है तो फिर कांग्रेस को लगता है कि विधानसभा चुनाव में उन सीटों पे उनकी चीजें बनी रह जाएगी। कांग्रेस के कई नेता आपको बाद में विधानसभा चुनाव के वक्त अगर गठबंधन होता है तो भारत आदिवासी पार्टी ज्वाइन करते दिखेंगे, ऐसा लग सकता है। खैर यहां अगर गठबंधन हुआ तो फिर बीजेपी के लिए कड़ी चुनौती है। बांसवाड़ा डूंगरपुर में वैसे तो वोट शेयर में जरूर आप ये देखेंगे कि तीनों पार्टियां जो है आसपास ही हैं। पिछली बार जब बीटीपी हुआ करती थी, बीटीपी के दो विधायक थे और कनकमल कटारा जब चुनाव जीते तो जो अंतर रहा चुनाव जीतने का, वो वोट बीटीपी ले गई थी लोकसभा चुनाव में। तो यह और विधानसभा चुनाव में आसपुर और डूंगरपुर जिले में चौरासी और आसपुर और प्रतापगढ़ जिले की धरियावद सीट को जीत दर्ज की है। प्रतापगढ़ में से एक सीट चित्तौड़ में है, प्रतापगढ़ खुद जिससे हेमंत मीणा है। तो यहाँ डूंगरपुर, सागवाड़ा, बांसवाड़ा जिले की बागीदौरा और बाकी सीटों पे बीजेपी ये बीएपी सॉरी दूसरे नंबर की पार्टी रही है, जिसको गढ़ी वगैरह। यही कारण है कि कांग्रेस अब जो है वो गठबंधन करना तो चाहती है, लेकिन बांसवाड़ा डूंगरपुर में आठ जो विधानसभा सीटें हैं उनमें से चार कांग्रेस के पास हैं, यानी आधे विधायक कांग्रेस के हैं। और यह जो है स्थिति कि अभी तक इसके बावजूद क्यों नहीं प्रत्याशी डिक्लेयर कर रहे हैं, इसकी वजह है कि उनको पता है कि भाई एक बार ये आ गए तो फिर हमें खा जाएंगे, हमारा जो जमीन है वो जमीन खींच ली जाएगी। और यहाँ तक कि बागीदौरा में जो उपचुनाव होना है उसमें भी कांग्रेस ने प्रत्याशी नहीं उतारा, बीजेपी ने तो जो कांग्रेस से आए हैं उनको दे लिया है। तो प्रत्याशी कौन होगा, क्या भारत आदिवासी पार्टी से कांग्रेस गठबंधन करेगी, उसको लेके जिला स्तरीय पदाधिकारी कह रहे हैं साहब ऊपर वाले जाने। ठीक है, अब नामांकन का सिलसिला भी शुरू शुरू हो चुका है, लेकिन वागड़ में अभी कोई आ, माहौल बना नहीं है। तो ये खामोशी जो है कांग्रेस की ओर से, यह कई तरह की चर्चाओं को जन्म दे रही है। अब जिला स्तर के पदाधिकारी कार्यकर्ता किसके लिए दौड़ेंगे, क्यों दौड़ेंगे, सारे जो सवाल हैं वो वहां पे मुद्दों पे अटके हुए हैं। राजकुमार रोत, उमेश मीणा, उनकी टीम जो है वो जुट चुकी है, तमाम चीजें हैं। और वहां कांग्रेस वालों को पूछो भी आप लोग कैसे, क्या प्लानिंग है, बोले आला कमान ही तय करेगा। और आला कमान की स्थिति अगर आ, मीडिया ने जैसा कांग्रेस के जिलाध्यक्ष रमेश चंद्र पंड्या से पूछा तो बोले कि गठबंधन की स्थिति तो है, लेकिन अगर गठबंधन होता है तो स्थानीय कांग्रेस का यह कहना है कि बागीदौरा विधानसभा प्रत्याशी जो है उन्हें सरेंडर कराया जाए, बागीदौरा कांग्रेस को दे और लोकसभा सीट जो है वो भारत आदिवासी पार्टी रखे। अब चूंकि दोनों सीटों पर बीएपी रहे तो कांग्रेस का क्या बटेगा और कांग्रेस के कार्यकर्ताओं का क्या होगा, बड़ा सवाल है। अब ये फैसला एआईसीसी को करना है। और गणेश गोगरा से भी मीडिया ने बात करने की कोशिश की, लेकिन वो कुल मिला के तमाम चीजें जो है वहां अलग तरीके की हो रही हैं। बीजेपी से महेंद्रजीत मालवीय इस सीट पे बागीदौरा में जो है वो प्रत्याशी बनाए गए थे। अब सुभाष तंबोलिया चौरासी MLA rajkumar roat जो कि सांसद के प्रत्याशी हैं, उन्होंने जयकृष्ण पटेल को घोषित किया है। तो कांग्रेस बड़ी असमंजस की स्थिति में है, तो आगे का नफा नुकसान देखते हुए चीजें चल रही हैं। तो वहां ये रहता है कि कांग्रेस बीजेपी, कांग्रेस में एक चीज है कि पहले एक बार वो लोग लोकसभा का टिकट डूंगरपुर जिले के प्रत्याशी को देते हैं, एक बार बांसवाड़ा को देते हैं। इस बार बांसवाड़ा वाले का नंबर है कांग्रेस की ओर से, लेकिन तीन बार के सांसद रह चुके हैं ताराचंद भगोरा पहले मना कर चुके हैं कि भाई अगर इंडिया गठबंधन में भारतीय आदिवासी पार्टी भले ही शामिल हो जाए, हम समर्थन नहीं करेंगे। तीन तीन नाम मांगे थे, जिसमें अगर पुराने विधायकों से बात करें, जिसमें घाटोल वाले नानालाल निनामा है, तो वो कहते हैं कि पार्टी पर मालवीय का कब्जा है, अब जब वे साथ ही नहीं है तो गठबंधन की बात तो हमने की ही नहीं। तो संसद और बागीदौरा विधायक दोनों सीटों के लिए तीन तीन नाम मांगे थे जो भेज दिए। अब आला कमान को तय करना है, हम तो चुनाव प्रचार अभियान के लिए तैयार हैं। फिर इंडिया गठबंधन के आधार पर जो कुछ होगा है उसमें आदेश पे मतलब कुल मिला के कांग्रेस के जो लोग हैं उनके मन में बड़ा विचलन है कि भाई आगे क्या होगा, हमारा क्या होगा, पार्टी का ठीक है आप गठबंधन वाले जिता ले जाएंगे, लेकिन बाद में ये जो है ये खा जाएंगे। कांग्रेस का जो पंजा है उसको ये हॉकी वाली जो पार्टी है, हॉकी और बॉल वाला जो निशान उनका विधानसभा चुनाव में था, भारी पड़ेगा, पंजे को कुचल देंगे वो। और तमाम चीजें हैं ऊपर वालों को। और अगर देखें कुशलगढ़ से पिछली बार निर्दलीय विधायक रही, कुशलगढ़ सीट दशकों बाद कांग्रेस ने प्रभावी तरीके से जीती, तो वहां रमीला खड़िया हैं, उनका कहना है कि दावेदारी कांग्रेस की भी है और नाम चल रहा है, घोषणा का इंतजार है, और ये सारी चीजें जो है वो लोकसभा चुनाव में अलग तरीके से देखने को मिल रही बांसवाड़ा। और rajkumar roat जो है उनकी ओर से निश्चिंत है, भैया मुद्दों पे चुनाव लड़ रहे हैं, भीड़ करके हमने जनता से पूछा किसे प्रत्याशी बनाया जाना चाहिए, चुनाव लड़ना चाहिए नहीं लड़ना चाहिए। तो दो सीटें हैं, बाड़मेर है और बांसवाड़ा है, दोनों ने नाक में दम कर रखा है, दोनों ही राष्ट्रीय बड़ी पार्टियों के लिए, एक में बागी है और एक में पार्टी है, निर्दलीय है, बागी नहीं कह सकते। तो उनका ये कहना है कि जनता का, जनता के लिए और जनता का द्वारा, वो अब्राहम लिंकन वाला डायलॉग जो है वो उन्होंने फंसा रखा है दोनों ही पार्टियों के लिए। क्या नतीजे रहेंगे बांसवाड़ा डूंगरपुर में, आपको क्या लगता है? क्या कांग्रेस को गठबंधन करना चाहिए? गठबंधन करना चाहिए तो बागीदौरा सीट छोड़ेगी नहीं छोड़ेगी, आगे का क्या नतीजा रहेगा? आप हमें कमेंट करके बताएं और वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।